हेलो टेंथ क्लास, आपका जो नेक्स्ट टॉपिक आता है अब impact of globalisation in India कि इंडिया के अंदर जो है वो ग्लोबलाइजेशन का कैसा प्रभाव पड़ रहा है। आइए देखते हैं, दोनों पढ़ते हैं, नेगेटिव भी पढ़ रहा है और पॉजिटिव भी। हम पहले क्या पढ़ेंगे, पॉजिटिव पढ़ते हैं कि पॉजिटिव प्रभाव क्या पड़ रहा है। देखिए क्या है इसके अंदर, कंपटीशन अमंग प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर और एडवांटेज टू कंज्यूमर, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम क्या देखेंगे, पहले हम एडवांटेज देखते हैं कंज्यूमर को किस तरह का एडवांटेज मिल रहा है। देखिए फर्स्ट क्या है आपका, ग्रेटर चॉइस। चॉइस मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है गुड्स हैं हम ले सकते हैं, ठीक है। हर देश का जो प्रोडक्ट है हमारे यहाँ बिक रहा है, किसी भी कंट्री का जो प्रोडक्ट है हमारे यहाँ बिक रहा है, चाहे अमेरिका का हो, लंदन का हो, चाइना का हो, अफ्रीका का हो, ठीक है, किसी चीज़ का भी जो है प्रोडक्ट है वो आज हमारे देश में बिक रहा है। तो एक ग्रेटर चॉइस है हम लोगों के पास, हम लोग कुछ भी खरीद सकते हैं। सेकंड आता है आपका इम्प्रूव्ड क्वालिटी। इम्प्रूव्ड क्वालिटी कैसे होगा, देखिए जैसे कि टफ कंपटीशन है। टफ कंपटीशन कैसे होगा, अगर आप मान लीजिए कि बाहर से जो भी एमएनसीज आ रही हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज आ रही हैं, अलग अलग कंपनीज आ रही हैं किसी देश की, ठीक है, तो उसमें क्या है, हर और हमारे देश के भी लोग तो काम कर रहे हैं, तो इसमें क्या होगा, अपना अपना जो प्रोडक्ट है वो अच्छा बनाएँगे कि हमारी अच्छी क्वालिटी होगी तो वो सामने वाला कंज्यूमर, जैसे कि हम लोग ग्राहक हैं तो हम लोग ईजिली इसको लेंगे, अच्छा क्वालिटी का ही देखेंगे हम लोग, देखते हैं कि अच्छा ब्रांड हो, अच्छा हो, देखने में क्वालिटी अच्छी हो, तभी हम लोग एक्सेप्ट करते हैं, तभी हम लोग लेते हैं। तो वो चीज़ लोग सोचते हैं कि ग्रेटर चॉइस हम हम लोगों के पास होती है, इम्प्रूव्ड क्वालिटी होनी चाहिए। तो ये दो चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट आती है आपकी लोअर प्राइस। कम प्राइस मतलब देखिए, जैसे कि मैं एग्जाम्पल दूँ आपको, जैसे फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट हो गया या फिर आपकी अमेज़न हो गई, तो अगर आप दोनों में कुछ भी आपको कुछ लेना है तो आप दोनों जगह जाके चेक करते हैं अपने फ़ोन पे कि हमें फ्लिपकार्ट पे ये सामान कितने का मिल रहा है और अमेज़न पे वही सामान कितने का मिल रहा है। तो वो क्या करते हैं, जितना कम प्राइस होगा आप देखेंगे उतना हम उससे, अगर हमारे पास मान लो कि अमेज़न के पास कम प्राइस है, वो चीज़ें मिल रही है, तो हम उसके पास से लेंगे। ऐसा होता है, आप लोग करते होंगे, ठीक है। तो वही चीज़ इसके अंदर आती है। तो ये क्या है, सस्ता हमें मिल जाता है। तो इसमें कंज्यूमर जो हम लोग का ग्राहक है उनके मजे हो जाते हैं, अच्छी चीज़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। देखिए ग्लोबलाइजेशन जब चलते आता है तो नई चीज़ें, हम नई नई चीज़ें सीखने को हमें मिलती है। वर्ल्ड वाइड जो है एक स्टैंड है जो सबसे ज़्यादा हाई जो हाई है, ठीक है, तो उसको फॉलो लोग हम लोग करते हैं। तो ये एक एडवांटेज हुआ कि हमें कंज्यूमर्स को काफ़ी एडवांटेज देखने को मिलता है ग्लोबलाइजेशन के आने से। क्लियर हुआ एडवांटेज। अब वही हम देखते हैं प्रोड्यूसर जो प्रोड्यूस कर रहा है, सामान को बना रहा है, उसे क्या क्या हो रहा है। हम यहाँ पॉजिटिव पढ़ेंगे, पीछे मैं आपको नेगेटिव बताऊँगी। पहले पॉजिटिव देखते हैं क्या है। Local company supply raw material to MNCs को करती हैं। कैसे करती हैं, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए आप लोग, जैसे कि होता है जैसे कि मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, रुको।
जैसे कि ये देखिए, जैसे कि आप मान लीजिए आपकी इंडिया है, ठीक है? इंडिया के अंदर क्या है यूएसए की कंट्री आती मतलब यूएसए का लोग आते हैं मतलब एमएनसीज आती हैं, ठीक है? एमएनसीज आ गई मल्टीनेशनल कोई कंपनी ऐसी कौन सी कंपनी मान लो कोई अच्छी कंपनी आती है, ठीक है? कारगिल फूड्स आती है तो उसने क्या करा, कारगिल फूड्स ने क्या करा यहाँ पर कि दालें, उसको चाहिए दालें। अब दालें चाहिए तो कच्चा माल कहाँ से लेगा? अपने वहाँ से यूएस थोड़ा ना लेकर आएगा, वो इंडिया के लोगों से खरीदेगा। अब वो देखेगा कि जिसमें सस्ती जो है दाल दाल मिल कौन सी है, जहाँ से दालें मिलती है, पल्सेस मिलती हैं। तो मान लो छोटी सी कारखाने की जो दाल मिल होगी, वहाँ जाएगा एमएनसी कंपनी जाएँगी और वहाँ से कच्चा माल लेंगी, कच्चा माल लेंगी और आगे बेचेंगी। तो क्या हुआ, ऐसे में क्या होता है कि जो छोटी छोटी कारखाने होते हैं इंडिया के, तो वो क्या करते हैं एमएनसीज को क्या क्या करती हैं, अपना माल बेचती हैं, कच्चा माल बेचती हैं आगे जाके, तो सप्लाई करती हैं। ये तो एक क्या हुआ कि इसमें एक अच्छी चीज हुई, जो छोटी छोटी कंपनी है वो और ज्यादा बढ़ रही हैं। क्लियर हुआ, पॉजिटिव पार्ट हो गया। New jobs have been created, नई नई जॉब्स लोगों को मिलती है। अब देखिए, अब एमएनसीज आएँगी, जाहिर सी बात है प्लांटेशन लगाएगी तो लोगों को बस नई नई जॉब्स मिलेंगी, तो नया पॉइंट उनको मतलब अच्छा प्रॉफिट हो गया प्रोड्यूसर को। Top Indian companies gain new technology and capital from अब देखिए इसमें क्या है, टॉप इंडियंस कंपनी कैसे चीज आती हैं। अगर मान लीजिए कि जैसे कि आपके पास एमएनसी कंपनी आ रही है आपकी कंट्री के अंदर, वो नए नए टूल्स लेके आएँगी, नए नए मशीनरीज लेकर आएँगी आपके आप, तो आप लोग क्या करते हो, जो जो इंडियन की जो कंपनीज होती हैं वो जो यूएसए की कंपनीज होती है उनके हाथ क्या कर लिया, हाथ मिला लेती है, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या चीज़ है, ठीक है, तो वो क्या होता है, फायदा हो जाता है। तो new technology and capital form collaboration with foreign, ये फॉरेन कंपनीज। तो इसमें क्या है कि जो लोगों का वो जो uh, जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, जो छोटी छोटी कंपनीज होती हैं इंडियन की, तो उनके हाथ वो हाथ मिला लेती है। तो ऐसे में क्या होता है, अगर कोई छोटी कंपनी मल्टीनेशनल कंपनी के साथ हाथ मिलाती है तो वो टॉप इंडियंस कंपनी के अंदर आ जाती है, तो फायदा हुआ ये भी यहाँ पर। नेक्स्ट आता है due to globalization some large Indian companies has emerge MNCs. जैसे कि अब ये तो नहीं है कि सिर्फ बाहर की जो कंट्रीज है वही एमएनसी बन सकती है, वही अच्छी कंपनीज बन सकती है, हमारी इंडिया की जो कंपनी है वो भी एमएनसी बन सकती है। कैसे बन सकती है, जैसे कि टाटा मोटर्स हो गई, रैनबैक्सी, आपने नाम सुने होंगे। तो ये सब क्या है हमारी कि ग्लोबलाइजेशन के आने से हमें मौका मिला है कि हम भी एक मल्टीनेशनल कंपनी बने, ठीक है। तो इस टॉपिक में तो हमने देखा कि ग्लोबलाइजेशन के आने से क्या हुआ, प्रोड्यूसर को फायदा हो रहा है और कंज्यूमर को भी हो रहा है, तो पॉजिटिव बना। आगे हम देखेंगे कि नेगेटिव प्रभाव क्या पड़ रहा है।
अब यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, is there any negative impact? हाँ बिल्कुल इम्पैक्ट तो पड़ रहा है। किससे पड़ रहा है? स्मॉल प्रोड्यूसर कम्पीट और पैरिश। अब देखिए मैं आपको एक स्टोरी बताती हूँ रवि की, जो एक स्मॉल प्रोड्यूसर है वो एक कैपेसिटर बनाता है। मतलब कैपेसिटर हम कह, उसे कहते हैं जैसे कि टीवी और आपके रेडियोज वगैरह होते हैं ना, उनकी कुछ यूनिट होती है, उन्हें हम कह सकते हैं कि टीवी, टीवी या फिर रेडियो, रेडियो का कोई कच्चा माल, रॉ मटेरियल। तो वो क्या है, वो आगे जाके जो है रवि जो है बेचता है आगे जो टीवी बनाने वाली कंपनी, जैसे कि रवि ने, ये रवि है, रवि ने कैपेसिटर अपने बेचे, किसको बेचे? जो टीवी बनाने वाली कंपनी है। अब टीवी वाली बनाने, जो बनाने वाली कंपनी उसको अपने क्या उसने बेच दिए, अपने कैपेसिटर बेच दिए। अब ये क्या करेगी, टीवी बनाएगी और आगे पब्लिश करेगी। लेकिन ऐसे में क्या होता है, जब एम ग्लोबलाइजेशन के आने से क्या होता है, जब एमएनसीज आ जाती है, मल्टीनेशनल कंपनीज आ जाती हैं, तो ऐसे में क्या हुआ, ये जो छोटी छोटी कंपनीज हैं वो उनके सामने टिक नहीं पाती हैं और ये क्या होता है, जो ये टीवी बनाने वाली कंपनी ये बंद हो जाती है। अब बंद हो गई, अब उसमें क्या हुआ, जो अब रवि थी, रवि था, अब रवि के पास तो जो, जो कैपेसिटर थे वो किसको देगा, जब टीवी वाली कंपनी नहीं रहेगी तो किसको देगा? लेकिन वो एमएनसीज को नहीं दे पाएगा अपने कैपेसिटर। क्यों नहीं दे पाएगा? क्योंकि जो मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं वो सस्ता माल खरीदती हैं, ठीक है, ताकि हमें कम पैसों में माल मिल जाए, ताकि हम उसको अच्छे से बना पाए। अब रवि ने जो कैपेसिटर अपने बेचना चाहता है वो इतने कम सस्ते में नहीं बेचना चाहेगा, वो महँगे में ही बेचना चाहेगा। तो यहाँ पे एक लॉस हो जाता है रवि का। तो ये स्मॉल प्रोड्यूसर इनका नुकसान हो जाता है किसके, एमएनसीज आने, आने से, क्योंकि एमएनसी जो है वो सस्ता माल अ, लोगों से लेती है तो, और रवि अपना सस्ता माल में बेचना नहीं चाहता। तो ऐसे ही से ऐसे जो स्मॉल प्रोड्यूसर होते हैं उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है और ऐसे में क्या होता है वो पूरी इंडस्ट्री से बाहर हो जाते हैं, कम्पीट नहीं कर पाते हैं, कंपटीशन नहीं लड़ पाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है वो बाहर हो जाते हैं। कौन कौन से प्रोड्यूसर हैं, जैसे कि batteries, capacitor, plastic, toys, tyre, dairy product and vegetables oil are some example of industries where the small manufacture have been hit hard due to competition की वजह से क्या होता है वो, अ, इंडस्ट्री से ही बाहर धकेल दिए जाते हैं। तो ये रवि की स्टोरी थी। आगे आता है कंपटीशन एंड अनसर्टेन एम्प्लॉयमेंट। अब इसमें क्या है कि देखिए, अ, एमएनसी जब आती हैं तो, अ, उसमें क्या होता है, जैसे कि, अ, वो ट्राई करती है टू रिड्यूस कॉस्ट। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल यहाँ पर भी दूँगी एक, जैसे कि, अ, यहाँ पे इंडिया के अंदर, अ, हमारे जो प्रोड्यूसर हैं वो कुछ माल बना रहे हैं, मतलब कोई क्लोथ बना रहे हैं, कपड़ा बना रहे हैं, तो वो बेच रहे हैं, अ, जैसे कि वो, अ, वो 200 में बना रहे हैं, 300 में वो लोग बेचेंगे। वहीं एमएनसीज क्या आ जाती है, मतलब 100 रुपये का फायदा कर रहे हैं। वहीं एमएनसीज अगर आ जाएँगी वो क्या करती हैं, 100 रुपये का सामान बनाती हैं और उसको 250 में बेचती हैं।
वही सेम चीज़ को तो लोग क्या खरीदेंगे? एमएनसी वाले सामान खरीदेंगे ना? हमारे इंडिया जो फार्मर्स के बना, जो लोग बना रहे हैं वो नहीं लेंगी। तो ऐसे में क्या होता है, ये एमएनसी क्या करती हैं? कॉस्ट को कम करती है कि सौ रुपये में काम बन जाएगा और हम ढाई सौ में बेचेंगे। ठीक है टू मैक्सिमम देयर प्रॉफिट वो प्रॉफिट को कमाना जानती है और पैसे कम लगाती है, ठीक है? लेकिन वो जो उसके कैसे क्या करेगी? बर्डन कम्स ऑन वर्कर वो वर्कर के ऊपर ज़्यादा बर्डन डाल देगी। कैसे कि आप काम नहीं करेंगे तो हम आपको पैसे नहीं देंगे, ऐसा बोल बाल के। तो वो क्या करती है? एमएनसी जो होती है मल्टीनेशनल कंपनीज़ जो होती हैं, काम निकलवाती हैं अपने वर्कर से। अब यहाँ पे एक स्टोरी है सुशीला की जो आपकी बुक में भी दे रखी है, आप उस पर देखिएगा और आपको जो चीज़ समझ में आएगी, ठीक है? तो इसमें क्या कहते हैं? यहाँ पे दे रखी है आपकी स्टोरी है। अब इसमें क्या है गारमेंट वर्कर में काम करती सुशीला, ठीक है। अब सुशीला के पास क्या है, सुशीला क्या करती है, उसको अच्छा मतलब जहाँ वो काम करती है, एक गारमेंट वर्कर में काम करती है, तो इसको पेड लीव मिलती है, ओवर टाइम मिलता है, दिवाली बोनस मिलता है, परमानेंट वो वहाँ पर है। लेकिन ऐसे में क्या होता है, वहाँ पे एमएनसीज आ जाती हैं और अपना जो वो जो भी गारमेंट बनाने वाली कंपनी है वो उनके सामने टिक नहीं पाती। तो ऐसे में क्या होता है, वो सारी मार्केट क्या हो जाती है, वो इंडस्ट्री खत्म हो जाती है, वो बाहर चली जाती है। तो एमएनसीज उसमें आ जाती हैं। तो एमएनसी इस चक्कर में क्या करती है, जो छोटे वर्कर है उनको सफर करना पड़ रहा है। तो सुशीला क्या करेगी वहाँ रहकर, जब उसकी कंपनी जब इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी तो वो क्या करेगी वहाँ पर रहकर, वो तो निकल, उसको निकाल दिया जाएगा वहाँ से। तो ऐसे में क्या है कि अब हम यह कह सकते हैं कि worker suffer a lot of in this era of globalization. तो यहाँ आपको समझ आया होगा कि ग्लोबलाइजेशन से आने से बहुत नेगेटिव प्रभाव भी पड़ा है, पॉजिटिव भी पड़ा है, नेगेटिव भी पड़ा है, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में आगे मैं आपको जो आपका लास्ट टॉपिक बचता है उसके बारे में बताऊँगी आपको।